YouTube channel. Today I am going to start confused word. Friends, आज मैं confused वर्ड के बारे में आप लोगों को बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, confused वर्ड पे मैंने बीसों वीडियो बनाए हैं और आप सभी वीडियो को देखें, जिससे आपका वोकैब जो है बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा और जब वोकैब आपका अच्छा हो जाएगा तो ये सब आपके सभी competitive exam में काम आएंगे और वोकैब से संबंधित सारे क्वेश्चन आप आराम से कर पाएंगे। इसलिए आप मेरे सभी वोकैब के सभी वीडियो, कंफ्यूज वर्ड और स्पेलिंग मिस्टेक के सभी वीडियो देखें। आइए देखते हैं। सबसे पहले है accent, A double C E N T, A double C E N T, double C E N T है। एसेंट का की मीनिंग होती है, एसेंट एक नाउन है, इसकी मीनिंग होती है स्वराघात उच्चारण चिन्ह। एसेंट की मीनिंग होती है स्वराघात उच्चारण चिन्ह। A double S E N T हो जाता है जब, अगर A double S E N T है तो ऐसे A double S E N T, ये है, यह एक वर्ब है और इसकी मीनिंग होती है सहमत होना। A double S E N T की मीनिंग होती है सहमत होना या स्वीकृति देना, ये एक वर्ब है। उसके बाद accomplish, A double C O M P L I S H, A double C O M P L I S H, accomplish. L I S H जिसमें रहेगा वह A double C O M P L I S H, ये एक वर्ब है जिसकी मीनिंग होती है पूरा करना, संवारना, निखारना। और A double C O M P L I C E, जब L I C E last में रहेगा, A double C O M P L I C E जब रहेगा तो यह एक नाउन बन जाता है और जिसकी मीनिंग होती है सह अपराधी या सहकर्मी। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं acid, A C E T I, A C E T I C, acid, A C E T I C, E A C E T I C, A C E T I C, acid, ये एक एडजेक्टिव है। एसिटिक, एसिटिक, एसिटिक क्या है? ये एक एडजेक्टिव है, हाँ, और एसिटिक एक एडजेक्टिव है जिस, जिसकी मीनिंग है तेजाबी या अम्लीय। हम्म, एसिड से एसिटिक हुआ है। और S S ascetic, ascetic A S C E T I C होगा, A S C E T I C T I C होगा तो वो एक नाउन बन जाएगा जिसकी मीनिंग होती है वैरागी या सन्यासी। हम्म, उसके बाद action, A C T I O N, action, ये एक नाउन है जिसकी मीनिंग होता है कर्म, कार्य या प्रवाह, कार्यवाही।
उसके बाद A U C T I U N, A U C T I O N होता है, A U C T I N action होता है, इसका मतलब होता है नीलाम या नीलाम करना, नीलाम या नीलाम करना। ये नाउन और वर्ब दोनों होता है, नाउन और वर्ब दोनों A U C T I O N होता है, जिसका A U C T I O N होता है एक्शन, इसे एक्शन नहीं पढ़ता, एक्शन पढ़ते हैं, action, action. A U C T I O N ये नाउन और वर्ब दोनों है, जिसकी मीनिंग होती है नीलाम करना, नीलाम या नीलाम करना। A D G E, A D A G E, A D A G E, A D, A D A G E ये नाउन है, कहावत या लोकोक्ति। E D E, E D G E, E D G E ये एक नाउन है, किनारा या छोर। ई डी जी ई जब होगा तो इसका मतलब ये नाउन है, ये भी नाउन है, इसका मतलब होता है किनारा या छोर। A D E G E, E D, E D G E, E D G E edge, edge means किनारा। हम्म, इसकी मीनिंग क्या होगा, एज मीन्स किनारा है। ए डी जी ई मतलब कहावत या लोकोक्ति। Affection, A double F E C, A double F E C T I O N affection स्नेह या लगाव। A double F E C T A T I O N, A double F E C T A T N affection means होता है बनावटीपन, ढोंग या दिखावा। Affluence, A double F L U E N C E, A double F L U E N C, affluence means होता है प्रचुरता या विपुलता, ये नाउन है। A double F L U E N C E, double F L U E N C, E double F L U E N C affluence means होता है बहिष्प्रभाव या बहिस्राव, बहिष्प्रवाह या बहिस्राव। Air, A I R air, ये नाउन है। H E I R heir, heir means होता है उत्तराधिकारी। उसके बाद alien, A L I E N, A L I E N जब रहेगा ये एक नाउन हो जाएगा। A L I E N alien, जिसकी इसकी मीनिंग होती है विदेशी, पराया, हम्म, या पंक्तिबद्ध। A L, A L I G N, A L I G N जब रहेगा तो इस, इसकी मीनिंग होती है बब, ये sorry A L I G N जो है ये क्या है, एक बब है। A L I G N align, G N जब रहेगा A L I G N ये एक वर्ब है जिसकी मीनिंग होती है जोड़ना। Alignment, A, A L I M E N T alignment noun है जिसकी मीनिंग होती है बीमारी। Element, E L E M E N T element noun है। हम्म, तत्व अवयव। All right, A double L all R I G S T all right ये क्या है, एक फ्रेज है जिसका मतलब है, जिसकी मीनिंग सब ठीक, सब सही या ठीक है, सब सही या ठीक है। All right, A L R I G S T का प्रयोग नहीं होता।
जबकि ऑल राइट सही वर्ड है। A I A double L all R I G S T ये एक फ्रेज है, सब सही है, ठीक। A L R I G S T ये इसका प्रयोग नहीं होता। All around A double L all R O U N D all around ये एक एडजेक्टिव है जिसकी मीनिंग होती है सर्वतोमुखी या चौतरफा। ऑल अराउंड, ऑल राउंड ये ऑल राउंड है, ये ऑल अराउंड है। A double L R O U N D all around ये जो कि प्रेज है, इसकी मीनिंग होती है चौतरफा। उसके बाद elude, elude A double L U D E, A double L U D E, A double L U D elude ये क्या है, एक वर्ब है जिसका मतलब होता है, जिसकी मीनिंग होती है इशारा करना या संकेत करना। A double L U D E allude की मीनिंग क्या होती है, इशारा करना या संकेत करना। E L U D E, E L U D E जब रहेगा, E L U D E elude ये भी वर्ब है जिसकी मीनिंग होती है बच निकलना या टालना। Amoral, A M O R A L amoral एक एडजेक्टिव है जिसकी मीनिंग होती है नीति निरपेक्ष या नीतिबद्ध। Immoral, I double M O R A L immoral adjective है जिसकी मीनिंग होती है अनैतिक। Antique, A N T I C antique एक नाउन है जिसकी मीनिंग होती है विचित्र, विलक्षण, विलक्षण या हरकत से दूसरों को हंसाने के उद्देश्य से किया जाए, antique. Antique, A N T I Q E, A N T I Q antique एक एडजेक्टिव है जिसकी मीनिंग होती है पुरान, प्राचीन या पुरातन। Apprise, A double P R A I S E apprise एक वर्ब है, एप्राइज जो है वर्ब है जिसकी मीनिंग होती है मूल्यांकन करना। Apprise, A double P R A I S E, A double P apprise, A sorry A double P, A double P R A I S E apprise means होता है मूल्यांकन करना। A double P R I S E, A double P R I S E ये भी वर्ब है जिसका मीनिंग होता है सूचित करना या नोटिस करना। Apprise, A double P R A I S E apprise means मूल्यांकन करना और A double P R I S E मतलब सूचित करना या नोटिस करना। Artist, A R T I S T artist noun है, कला प्रेमी, संगीत करना या कलाकार। Artiste, A R T I S T E, A R T I S T E, A R T I S T E जब रहेगा, टी ई रहेगा तो ये एक नाउन बन जाएगा जिसका, जिसकी मीनिंग होती है नट, अभिनेता, गायक। हाँ, आर्टिस्ट ये भी नाउन है जो कि कला प्रेमी, संगीत करना या कलाकार होता है। A, A R I sorry A R T I S T, A R T I S T, A R I A R A R T I S T artist ये नाउन है, कला प्रेमी। A R T I S T E ये भी नाउन है, इसकी, इसकी मीनिंग होती है अभिनेता, गायक। Ascent, A S C E N T, A S C E N T जब रहेगा तो इसका, इसकी ये एक नाउन है। A S C E N T जब रहते है इसकी मीनिंग होती है उत्थान, आरोहण, चढ़ाई। A S C E N T, अब एस रहता है, A S C E N T रहेगा तो उत्थान, आरोहण, चढ़ाई, ए, मतलब एस ई जब इसमें एस सी रहता है, और डबल एस जब रहता है तो ये भी नाउन है जिसकी, जिसकी मीनिंग होती है अनुमति या सहमति, स्वीकृति। कॉन्सेंट, एसेंट, कॉन्सेंट का मतलब अपोजिट होता है ना सर, कॉन्सेंट का एसेंट होता है ना, वही है। A double S E, double S रहेगा तो इसकी मीनिंग क्या होती है, अनुमति या, अनुमति या सहमति। हाँ, A double S E N T, A S C E N T noun है, इसका मतलब उत्थान, चढ़ाई। Aspire, A S P I R E, aspire verb है, आकांक्षा करना, महत्वाकांक्षा रखना या ऊंचा उठना। Expire, E X P I R E, expire क्या है, वर्ब है। E X P I R E, expire verb है, बुझना, अंत का, अंत या खत्म होना। Inspire, I N, I N S P I R E, N, inspire क्या है, ये भी एक वर्ब है। इंस्पायर क्या है, ये भी एक वर्ब है, inspire. Expire, E X P I R, expire means बुझना या अंत या खत्म होना। हाँ, E X P I R expire क्या है, बुझना, बुझना, अंत या खत्म होना। Inspire, I N S P I R, inspire means प्रेरित करना, प्रेरणा देना या दिमाग में बैठाना। Next, autumn, A U, A U T U M A N, A U T U M A N, autumn means होता है, ऑटम क्या है, एक नाउन है जिसकी मीनिंग होती है पतझड़ का मौसम। Autumnal, A U T U M N A L, A U T U M N A L, autumnal अधेड़ उम्र का होता है, ये एक एडजेक्टिव है। A U T U M N A L, ये एक एडजेक्टिव है, इसकी मीनिंग होती है अधेड़ उम्र का। Awesome, A W E S O M, A W E S O M, awesome ये क्या है, एडजेक्टिव है जिसकी मीनिंग होती है भयानक। A W E S O M, awesome ये एडजेक्टिव है जिसकी मीनिंग होती है भयानक। Awful, A W F U L, awful, A W F U L, awful means, awful क्या है, एक एडजेक्टिव है। A W F U L, awful adjective जिसकी मीनिंग होती है भयानक। दोनों की मीनिंग भयानक ही होती है, एवसम और एफ, awful. Aviary, A V I A R Y, A V I A R aviary noun means चिड़िया खाना। A V A I R Y, aviary means चिड़िया खाना। A P I A R Y, apiary, apiary मधुमक्खी।
एवायरी मतलब चिड़िया खाना, हाँ चिड़िया, चिड़िया के रहने का जो जगह होता है। A V A sorry A V I A R Y, aviary, A V I A R Y, aviary noun है, चिड़िया खाना या चिड़िया के रहने का जगह। Apiary, A P I A, A P I A R Y, apiary होगा मधुमक्खी के पालन का स्थान, मधुमक्खी जहाँ रहती है। Okay friends, thanks for watching my video. Please like my channel, please subscribe my channel.